ओके, अब है POCSO act, protection of children from sexual offences act. नाम से ही लगता है चिल्ड्रन को बचाना है सेक्सुअल ऑफेंसेस से। इस लेक्चर को जानने के बाद आपको यह पता चलेगा जो कि चिल्ड्रन है 18 ईयर से कम, चाहे वो बॉय हो या गर्ल, याद रखना दोनों, अगर उनके साथ सेक्सुअल अब्यूज होता है तो क्या पनिशमेंट होगी, डेथ पेनल्टी भी लग सकती है। इनके लिए स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट्स बनाए जाएंगे। याद रखना अगर कोई 18 साल से कम हो, गर्ल या बॉय, अगर वो बोलेगी चलो मैंने अपने कंसेंट से, मतलब मैंने बोला कि चलो सेक्स हो जाए अपने कंसेंट से, मैंने कंसेंट दे दिया, नहीं भाई, तब भी वो माना जाएगा रेप और उसके लिए पनिशमेंट होगी और डेथ पेनल्टी भी हो सकती है। और चाहे वो पेनिट्रेटिव हो या नॉन पेनिट्रेटिव, चाहे वो सेक्स हो, पेनिट्रेटिव, पेंस का इंसर्शन हो या नॉन पेनिट्रेटिव हो, ऐसे ही छेड़छाड़ हो, तब भी हो सकती है सजा। और भी बहुत कुछ आपको इस लेक्चर में देखने को मिलेगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं पॉस्को एक्ट। देखो ये प्रोटेक्शन करना है चिल्ड्रन को सेक्सुअल ऑफेंसेस से, 2012 का ये एक्ट है। ये न्यूज में क्यों है? क्योंकि रिसेंटली मिनिस्ट्री ऑफ लॉ और जस्टिस ने बोला हमको सेट करने पड़ेंगे 1023 फास्ट ट्रैक स्पेशल कोर्ट्स। किसके लिए? एक तो इस पॉस्को केसेस के लिए, दूसरा रेप के लिए, ठीक है, for rape and POCSO act cases. देखो रेप में एडल्ट के एडल्ट भी हो सकता है, लेकिन पॉस्को बोलता है चिल्ड्रन, प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन बात करता है, ओके। और जो ये सेट किया जाएगा फास्ट ट्रैक कोर्ट्स, किस मिशन के अंडर ये आएगा, किस मिशन के ऑब्जेक्टिव के अंडर आएगा, वो है national mission for safety of women. ये जो लगाएगा courts ministry of law and justice, ये जो स्कीम आएगी, ये स्कीम आएगी national mission for safety of women के अंडर। अब आपको यहां पे ये जानना है, <coughs> देखो भाई, कंट्री में, इंडिया में 389 डिस्ट्रिक्ट्स है जहां पे pending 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 cases POCSO act के अंडर सौ है, सौ है पेंडिंग केसेस। और इस रीसेंट स्कीम के अंदर इन डिस्ट्रिक्ट्स में एक, एक डिस्ट्रिक्ट में एक पॉस्को कोर्ट लगाया जाएगा, FTSC fast track special court, एक डिस्ट्रिक्ट में एक, जो कि एक साल के लिए बनाया जाएगा ताकि ये 100 केसेस जो है पॉस्को एक्ट वाले वो ठीक हो जाए, खत्म हो जाए, फास्ट ट्रैक जस्टिस मिले। अब फाइनेंस तो करना है ना भाई, इतने कोर्ट लगाने हैं, पैसे तो लगेंगे, ये पैसे निकलेंगे सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम से। फाइनेंस कहां से होगा? Centrally sponsored scheme. Centrally sponsored scheme वो स्कीम होती है जहां पे सेंटर का भी और स्टेट का भी शेयर मिलेगा, मिलेगा, जहां पे वो पैसे दोनों देंगे। लेकिन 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 इस स्कीम को इंप्लीमेंट, इंप्लीमेंट स्टेट करेगा, याद रखना। ओके, अच्छा, दोनों के दोनों पैसे निकालेंगे तो सेंटर कितना पैसा देगा? सेंटर देगा 60%, स्टेट देगा 40%, स्टेट भी और यूटी गवर्नमेंट भी। अब यूटी गवर्नमेंट मतलब वो यूटी जिसमें गवर्नमेंट है, जैसे कि दिल्ली, पौंडीचेरी और अब जे एंड के भी, ओके, जे के यूनियन टेरिटरी जो है। अब प्रोविजन ऑफ द प्रोटेक्शन, अब आप बोलोगे सर बाकी यूटीज में होता है तो वहां पे सेंटर ही पैसा देगा। अब आप बोलोगे सर प्रोटेक्ट प्रो, किस तरह से क्या है प्रोविजन इस पॉक्स, पॉस्को एक्ट में, क्या क्या है इस पॉस्को एक्ट के बारे में आप बताइए। ये एक्ट बोलता है एक चाइल्ड कौन है, कोई भी पर्सन है जो 18 ईयर से कम हो, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, ठीक है। और, और ये पॉस्को एक्ट बोलता है उसके इंटरेस्ट और वेलबींग ऑफ चाइल्ड के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एक स्टेज के उसका हेल्थ, फिजिकल, मेंटल, सॉरी, एक इमोशनल, हाँ इमोशनल, इंटेलेक्चुअल और सोशल डेवलपमेंट करना है चाइल्ड का। ये आपको समझ में आएगा, हाँ चाइल्ड के फायदे के लिए ओके। अभी ये आप याद रखो, इंडिया पार्टी है United Nation Convention on the Rights of Children का। अब United Nation Convention of Rights of Children का इंडिया पार्टी है, इसीलिए इंडिया ने पॉस्को एक्ट लाया, क्योंकि United Nations Convention on the Rights of Children same to same बातें कर रहा है। 1990 में ये यूनाइटेड नेशन का कन्वेंशन हुआ, इफेक्टिव आया ये, ठीक है ना। और वहां पे बाई प्रोटेक्शन करना था चाइल्ड का from all forms of sexual exploitation and sexual abuse. तमाम सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन और सेक्सुअल अब्यूज से बचाना है किनको, चिल्ड्रन को। तो यूनाइटेड नेशन पार्टी है तो हमें भी बनाना पड़ा कंट्री में पॉस्को एक्ट, ठीक है। अब याद रखना ये डिफाइन क्या करता है भाई, सेक्सुअल अब्यूज क्या होता है। सेक्सुअल अब्यूज बहुत सारे फॉर्म्स का होता है, जैसे कि चाहे पेनिट्रेटिव हो, पेनिस का इंसर्शन हो, पेंस पेनिट्रेट हो, या नॉन पेनिट्रेटिव हो, पेंस का पेनिट्रेशन नहीं, ऐसे भी छेड़छाड़, और सेक्सुअल हैरेसमेंट भी हो, पोर्नोग्राफी अगर चाइल्ड को कराता है कोई, ठीक है, वो भी आएगा। ये सारे माने जाएंगे सेक्सुअल और, और ये सारे तो माने जाएंगे सेक्सुअल अब्यूज। और याद रखना, याद रखना सेक्सुअल अब्यूज तो ठीक है, लेकिन सेक्सुअल असॉल्ट, असॉल्ट कब एग्रीगेटेड होगा, कब ये माना जाएगा नहीं ये बहुत खतरनाक क्राइम है, ये बहुत जबरदस्त क्राइम है जिसके लिए पनिशमेंट अलग से होगी, जिस, जिसके लिए मैंने बोला ना या तो पनिशमेंट दी जाएगी कुछ सजा, या तो डेथ पेनल्टी भी लग सकती है। तो जिसके लिए जबरदस्त पनिशमेंट होगी वो कौन है?
जो चाइल्ड है अगर उसके साथ सेक्सुअल अब्यूज हो रहा है और वो मेंटली इल है, या जो अब्यूज हो रहा है वो कौन कर रहा है, वो इन पर्सन होगा, इन पर्सन होगा इन पोजीशन ऑफ ट्रस्ट और अथॉरिटी। अच्छा, कोई चिल्ड्रन का अब्यूज कर रहा है, सेक्सुअल अब्यूज, वो चाइल्ड का ट्रस्ट का बंदा होगा, कोई रिलेटिव होगा, कोई फैमिली मेंबर होगा, ठीक है ना, चाइल्ड का जो, जो चाइल्ड को मानता होगा फैमिली मेंबर। एक पुलिस ऑफिसर भी अगर करे, टीचर अगर करे चाइल्ड का, डॉक्टर अगर करे चाइल्ड के साथ, तो वो माना जाएगा एग्रीवेटेड क्राइम, बहुत खतरनाक क्राइम, उसके लिए सजा अलग। इतना ही नहीं, यहाँ पे थोड़ा ही लिखा है, मैं आपको और भी बोलूंगा। चाइल्ड की अगर इंजरी हो जाए तब भी माना जाएगा ना अलग सजा। चाइल्ड अगर प्रेग्नेंट हो जाए या चाइल्ड की अगर डेथ भी हो जाएगी तब भी माना जाएगा नहीं भाई ये तो एग्रीवेटेड क्राइम है, ये तो बहुत खतरनाक क्राइम है, सेक्सुअल अब्यूज का ये एक्सट्रीम हो रहा है। अब याद रखना ये एक्ट बोलता है हाँ भाई एस्टेब्लिश करो special courts for the speedy trial, तभी तो एस्टेब्लिश करने की बात हो रही है फास्ट ट्रैक कोर्ट्स, ये एक्ट ही बोलता है इस इन ऑफेंसेस के लिए, ठीक है। ये एक्ट बोलता है चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज जो है वो खत्म होना चाहिए एक साल के अंदर अंदर, ठीक है, ओके। ये एक्ट ये भी बोलता है रिलीफ और रिहेबिलिटेशन चाइल्ड के लिए होना चाहिए, और जब कंप्लेंट की जाएगी तो जो पुलिस है, स्पेशल जुवेनाइल पुलिस यूनिट जो है या लोकल पुलिस, जो भी पुलिस है, वो इस मैटर को रिपोर्ट करेगा चाइल्ड वेलफेयर कमेटी में चौबीस आवर में, ट्वेंटी फोर आवर्स में ये रिपोर्ट जाना चाहिए from police to child welfare committee. ये क्या है, ये एक कमेटी होती है हर एक डिस्ट्रिक्ट में, ये जो कि खास ख्याल रखती है चिल्ड्रन का। इसमें कम से कम 43 45 मेंबर्स होते हैं और जो ये मेंबर इनका चेयरमैन वेयरमैन होता है। और एक बात बहुत ज़बरदस्त है, इनमें एक वुमेन कंपलसरी है, ऐसा नहीं कि बस एक ही वुमेन रहे, बस एक होनी चाहिए, चाहे वो दस भी हो पंद्रह भी हो, एक होनी चाहिए। अब ठीक है, चौबीस घंटों के अंदर अंदर वहां पे जाएगी कंप्लेन, ठीक है, रिकॉर्ड होगी कंप्लेन, ताकि चाइल्ड को लॉन्ग टर्म रिहेबिलिटेशन मिले। अब याद रखना ये जेंडर न्यूट्रल रहा है, ऐसा नहीं कोई अठारह साल से कम कोई लड़की ही है, ना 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 ना, बॉय भी हो सकता है भाई, ये दोनों हो सकते हैं, बस अठारह इयर्स ऑफ एज से कम कम होना चाहिए, अंडर अठारह होना चाहिए। अब ये याद रखना कि ये जो एक्ट है ये रिकॉग्नाइज नहीं करता कि कंसेंशुअल सेक्सुअल एक्ट हो गया है अमंग चिल्ड्रन। अरे भाई चिल्ड्रन इनोसेंट है, चिल्ड्रन का कोई सेंस नहीं है, आपस में उनका सेक्सुअल हो गया है, तो ये एक्ट बोलता है नहीं, तब भी सजा मिलेगी। अगर चिल्ड्रन इनोसेंट भी हो, चिल्ड्रन आपस में भी हो, कुछ भी करे, तब भी ये माना जाएगा क्राइम क्राइम क्राइम, इसकी सजा होगी। और बिटवीन द चिल्ड्रन अगर हो, हाँ वही तो मैं बोल रहा हूँ, और एक अडल्ट भी, अगर एक अडल्ट हो, कोई दूसरा चिल्ड्रन हो, और इवन की चिल्ड्रन बोले ना मैंने ही बोला अडल्ट को करने का, मैंने ही अडल्ट को बोला, तब भी नहीं, तब भी मिलेगी सजा, याद रखना। और ठीक है, कहाँ, और एनी पर्सन, कोई भी पर्सन होगा इंक्लूडिंग द चाइल्ड, चाइल्ड को भी सजा मिल सकती है अगर ये सेक्सुअल एक्ट करता है वो चाइल्ड के साथ, इरेस्पेक्टिव कि अगर कंसेंट भी मिले चाइल्ड का कि कर लीजिए, लेकिन तब भी माना जाएगा ये क्राइम है, सजा मिलेगी। पार्लियामेंट ने तो बोला अरे भाई सजा बहुत ज्यादा कर लो, सजा को इनहेंस कर लो। पार्लियामेंट ने protection of child sexual offences amendment act 2019 में बोला एनहेंस करो पनिशमेंट।
for sexual offences against children. Even के डेथ पेनल्टी का भी प्रोविजन लाओ, यहाँ पे नहीं लिखा है, पार्लियामेंट ने बोला 12 साल से कम है तो मिनिमम 20 इयर्स, इससे पहले था उस, उसके बाद बोला गया डेथ होनी चाहिए। 16 ईयर से कम है तो 10 साल से 20 साल का की सजा होनी चाहिए, की जेल होनी चाहिए। ग्रेड ज़्यादा मतलब अगर 16 साल से ज़्यादा है कोई आ, कोई तो उसके साथ 7 से 10 साल 10 साल की सज़ा होनी चाहिए। तो बढ़ गई सज़ा, 7 साल थी पहले, फिर 10 साल। तो इसी तरह आपको वो याद नहीं रखना, बस याद रखो कि सज़ा बढ़ने की बात और उनके डेथ पेनल्टी लगाने की बात। देखो चाइल्ड जो होता है ना, किसी कंट्री में माना जाता है 18 साल, 17 साल, 16 साल, इवन कि उससे नीचे भी किसी कंट्री में बोलते हैं नहीं भाई अडल्ट तो, तो होती है कोई लड़का या लड़की 14 15 साल के बाद ही, ठीक है। तो चाइल्ड की डेफिनेशन क्या है डिफरेंट एक्ट्स के हिसाब से। देखो पॉस्को एक्ट ने बोला 18, लेस देन 18 तो child. Child labour prohibition and regulation act 1986 का बोलता है 14 से नीचे जो है एज का वो है चाइल्ड और वो इंडस्ट्री में काम नहीं कर सकता। जुवेनाइल जस्टिस ने बोला 16 साल से कम है कोई लड़का लड़की लड़का तो वो जुवेनाइल माना जाएगा, ठीक है, और उसको सजा मिलेगी उसी के हिसाब से। जुवेनाइल कोर्ट्स अलग होते, जुवेनाइल जो होते हैं जो ये क्राइम करते हैं उनके अलग सजा होते हैं, ठीक है, माना जाएगा 16 साल। फैक्ट्रीज फैक्ट्रीज एक्ट बोलेगा 15 साल, ओके। याद रखना ग्लोबल लॉ और एज, ग्लोबल लॉ में अलग अलग कंट्री अलग अलग हिसाब से चलती है। बहुत सारी कंट्रीज तो बोलती है 16 साल में ही अडल्ट हो जाता है, अरे उससे नीचे भी कुछ कंट्रीज बोलती है कि हाँ भाई उससे नीचे भी है कुछ कंट्रीज जो कि एज ऑफ कंसेंट दे सकते हैं, मतलब कि जो कि अडल्ट बन गए हैं। और वो कंट्रीज अमेरिकन स्टेट्स है, Europe, Japan, Canada, Australia, Russia, China और ये सारी कैटेगरी में फॉल करते हैं, जो कि मानते हैं कि जल्दी अडल्ट हो जाता है लड़की और लड़का। हमारे इधर 18 साल है इस पॉस्को एक्ट के अंदर। और फिर जो चाइल्ड लेबर एक्ट है उसमें 14 है, जुवेनाइल में 16 है, इसी तरह फैक्ट्री एक्ट में 15 है, ओके। अभी आप याद रखो कि इंडिया में इंटरनली क्या हो रहा है, नेशनल लेवल पे क्या हो रहा है। नेशनल लेवल पे इंडिया के अंदर child wellbeing index, child wellbeing index को रिलीज करते हैं कौन? दोनों के दोनों ऑर्गेनाइजेशंस इंडिजिनस है इंडिया के। वर्ल्ड, ये वर्ल्ड से कंफ्यूज नहीं होना, दोनों के दोनों इंडियन है। अब याद रखो चाइल्ड वेलबींग इंडेक्स को रिलीज करता है कौन? वर्ल्ड विजन इंडिया जो कि एक एनजीओ है, और आईएफएमआर लीड जो कि एक रिसर्च इंस्टीट्यूट इंडिया में है। ये दोनों इंस्टीट्यूशंस रिलीज करते हैं चाइल्ड वेलबींग इंडेक्स। देखो स्कोर कैलकुलेट किया जाता है, 24 इंडिकेटर्स होते हैं जो कि अलग अलग चीजें मतलब इंडिकेटर्स होते हैं 24 जिसपे ये स्कोर दिया जाता है स्टेट्स को, डिस्ट्रिक्ट्स को, और ये डिवाइड होता है तीन कैटेगरीज में, health, individual development, positive relations और प्रोटेक्टिव कंटेक्स्ट्स। केरला टॉप पे है, केरला, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश टॉपड, और मेघालय, झारखंड और मध्य प्रदेश बॉटम पे है। और याद रखना कि यूटीज में पौंडीचेरी बेस्ट परफॉर्मिंग यूटी है। और हमारी टेलीग्राम ग्रुप को चैनल ज्वाइन करो अगर आपको कोचिंग करनी है, अगर आपको ये चीज़ें मटेरियल चाहिए और आपको बाकी वीडियोस भी चाहिए। JK study for civil services, JKPSC KS KS 2020। अब हमें पढ़ना है आईसीपीएस, आईसीडीएस नहीं, ICPS, integrated child protection scheme. देखो ये स्कीम सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और आपको पता है सेंट्रल और स्टेट दोनों मिलके पैसा देगा, लेकिन इंप्लीमेंट करेगा इस स्कीम को, काम करेगा इस स्कीम पे स्टेट। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट बनाए गए चिल्ड्रन का डिफरेंट सर्कमस्टेंसेस में वर्नरेबल चिल्ड्रन के लिए काम करेगा और गवर्नमेंट सिविल सोसाइटी पार्टनरशिप दोनों मिलकर काम करेंगे, गवर्नमेंट और सिविल सोसाइटी पार्टनरशिप मिलकर काम करेंगे बस चिल्ड्रन के लिए। ये बोलता है हम सेट करेंगे डिस्ट्रिक्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन सोसाइटीज। याद रखना district child protection society set करना पड़ेगा, वो कौन करेगा? स्टेट गवर्नमेंट या यूटी का एडमिनिस्ट्रेशन हर एक डिस्ट्रिक्ट में स्टेट के, ठीक है। और जिसमें जिसमें ये देखा जाएगा, जिसमें ये देखा जाएगा कि आइडेंटिफाई करो फैमिलीज जिन पे ये असर पड़ रहा है और चिल्ड्रन जो रिस्क है, एट रिस्क है, और उनको प्रोटेक्ट प्रोटेक्शन करो, उन चिल्ड्रन को प्रोटेक्ट करो। उसके बाद याद रखना डाटाबेस भी बनाना है भाई, कंप्यूटर में डिजिटल डाटा रखना है और knowledge base child protection services देने हैं, जैसे कि management information system, child tracking system in the country, ताकि इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन और monitoring of child protection schemes का हो जाए, ठीक है। चाइल्ड ट्रैकिंग, कहीं चाइल्ड मिसयूज मत हो रहा है, वो सारी चीज़ें आप इस स्कीम के अंदर देख लो। और ये जो स्कीम है ये कौन सी स्कीम है भाई? आईसीपीएस। ये क्या बोल रही है? ये बोल रही है कि फाइनेंशियल रिसोर्सेज टू स्टेट्स और यूटीज को देना चाहिए, वो देंगे financial resources to states and UTs को दिया जाएगा, किस लिए? Effective implementation of juvenile justice के लिए, juvenile care and protection of children के लिए। देखो जीवन जुवेनाइल में जो बंदे होते हैं जो कि क्राइम करने हैं, उनका केयर और प्रोटेक्शन अलग तरह से होता है, ठीक है। तो उसको फाइनेंशियल रिसोर्सेज सेंटर देगा स्टेट्स और यूटीज को इस स्कीम के अंदर, कौन सी? Integrated child protection scheme. Okay, अब है नेक्स्ट एडॉप्शन इन इंडिया, गोद लेना।